Hey guys, welcome back. और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसे मैं बचपन में किसी भी काम करने का आदी हुआ करता था, या मैं किसी भी काम को करने का अभी भी आदी हूँ, और या फिर मैं किसी भी काम को करने का आदी हो गया हूँ। Let's get started. तो सबसे पहले बात करते हैं use to. use to एक ऐसा टॉपिक है जैसे कि हम इसमें पास्ट के हैबिट को शो करते हैं और वो हैबिट का कनेक्शन हमारे प्रेजेंट से नहीं होता है, वो हैबिट हमारी पास्ट में होती है। पहला एग्जाम्पल है, मैं क्रिकेट खेला करता था जब मैं बच्चा था। I used to play cricket when I was a kid. जब मैं बच्चा था मैं स्कूल जाया करता था। मैं when I was a child I used to go to school. ठीक है, when I was a child, इसको आप सेंटेंस के आगे भी लगा सकते हैं, पीछे भी लगा सकते हैं। ऑलराइट, मेरे पापा काम करने से पहले व्यायाम किया करते थे, ये भी पास्ट की बात है। तो my father used to do exercise every day before work. मैं कॉफ़ी पिया करता था लेकिन अब मैं चाय पीता हूँ, तो कॉफ़ी से कनेक्शन कटा। I used to drink coffee every morning but now I drink tea. मैं दिल्ली रहा करता था लेकिन अब मैं उत्तराखंड रहा रहता हूँ। So I used to live in Delhi but now I live in Uttarakhand. ठीक है, तो कोई भी आप अपनी पास्ट के हैबिट बताते हैं या पास्ट के बारे में बताते हैं तो बात की जाती है यूज टू की। सेकंड टॉपिक, इसी का हम नेगेटिव बताते हैं। मैं कॉफ़ी नहीं पिया करता था, तो होगा I did not use to drink coffee. Did आ गया है तो कॉमन सी बात है, फर्स्ट फॉर्म आएगी यूज़। जब मैं बच्चा था मैं वीडियो गेम्स खेला करता था। When I was child I used to play video games. ठीक है, कोई आपसे पूछेगा क्या तुम वीडियो गेम्स खेला करते थे जब तुम बच्चे थे, तो होगा English में did you use to play video games when you were a child. Okay, next है मैं कभी स्मोक नहीं करता था, तो I did not use to smoke. बहुत ईजी है, I never use to smoke. देखिए यहाँ पे डिड है तो फर्स्ट फॉर्म आएगी और यहाँ पे कुछ नहीं है तो नेवर के साथ यूज टू। कोई सेकंड टॉपिक है आई गॉट यूज टू। देखिए इसको आप आई गॉट यूज टू बोलें या फिर आप इसको I have got use to भी बोलते हैं, तो मैं यहाँ पे थोड़ा शॉर्ट ले लेता हूँ, आई गॉट यूज टू। पहला टॉपिक है, पहला एग्जाम्पल है, मैं फुटबॉल खेलने का आदी हो गया हूँ। I got use to playing football. ठीक है, I N G क्यों आया है अभी बताऊंगा। मुझे देश में रहने की आदत हो गई है, तो होगा I got use to living in this country. वह शराब पीने का आदी हो गया है, he got use to consuming alcohol. मैं English बोलने का आदी हो गया हूँ, I got use to speaking English. देखिए यहाँ पे I N G form आई है, इसके लिए आई है क्योंकि कोई भी जैसे कि हैबिट है कि मैं किसी भी काम करने का आदी हो गया हूँ। आदी हो गया हूँ मतलब आप अभी भी उस काम को करते हैं, तो आप अभी भी करते हैं, तो कोई भी आप प्रेजेंट में कोई काम कर रहे हैं तो आप हमेशा बोलते हैं जैसे मैं खेल रहा हूँ I am playing, ठीक है, मैं जा रहा हूँ I am going. तो यहाँ पे क्या है, आई Got used to playing football, मैं फुटबॉल अब आजकल भी खेलते हैं ना, तो I N G आएगा कि आई गॉट। गॉट के मीनिंग जैसे बहुत सारे होते हैं, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया है कि गॉट मतलब क्या होता है, पा लिया, कर लिया, समझ गया। तो यहाँ पे इसका, अ, गॉट का मीनिंग क्या है कि हो गया, आदि हो गया हूँ। तो ये सारे मीनिंग गॉट के होते हैं, तो आपको याद रखना है अगर हो गया तो आएगा गॉट। नेक्स्ट बताता हूँ, I am use to. देखिए I am, I am मतलब क्या होता है, मैं हूँ, मैं भास्कर हूँ, I am Bhaskar. तो I am जहाँ पे आएगा, I am use to playing cricket, मैं खेलने का आदी हूँ, ठीक है, I am use to playing cricket. Second है I am use to drinking coffee, मैं कॉफ़ी पीने का आदी हूँ, या आप बोल सकते हैं I am use to having coffee. ये है he is use to consuming alcohol, वह शराब पीने का आदी है। नेक्स्ट है मैं English बोलने का आदी हूँ, I am use to speaking English. तो यहाँ पे सब में I am आएगा। I am use to getting up early in the morning, मैं सुबह उठने का आदी हूँ। और he is not use to driving a car, वह कार चलाने का आदी नहीं है। तो बहुत कॉमन सा कॉन्सेप्ट है। कभी भी अगर आप बात करते हैं अभी की कि मैं हूँ, तो मैं हूँ मतलब I am, मैं हूँ, मैं क्रिकेट खेलने का आदी हूँ, I am use to playing cricket, क्योंकि आप अभी भी उस चीज़ को कर रहे हैं, करते हैं, ठीक है, तो I N G form आएगी। नेक्स्ट बात करते हैं, अगर आप कंफ्यूज हो गए हैं तो मैंने आज आपको तीन चीज़ें बताई हैं, तो don't get confuse between these sentences. पहला है I use to live in the country, ठीक है, आई यूज्ड मैं रहा करता था इस कंट्री में। I am use to living in the country, I am मैं हूँ, मैं आदी हूँ यहाँ इस कंट्री में रहने का, मैं इस कंट्री में रहने का आदी हूँ। I got use to living in the, in the country, तो गॉट आ गया तो मैं आदी हो गया हूँ इस कंट्री में रहने का, ठीक है, मैं इस कंट्री में रहने का आदी हो गया हूँ। तो बहुत ईजी है, आप इसको रिपीट करिए, प्रैक्टिस करिए, डेली रूटीन में यूज़ करिए। और आपको एक काम करना है, एग्जाम्पल एक देना है कमेंट बॉक्स में कि बचपन में आप कौन सा गेम खेलने के आदी थे। What game did you use to play when you were a child? जब ऑलराइट, तो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है और वीडियो को शेयर करना है। So thanks for watching this video, see you soon.